जैहन दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल सिवा ओनलाइन क्लासिस में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे पिरमुग देशों की संसत, राजधानी और उनकी मुद्रा के बारे में इस वीडियो का first part में already जिसमें 15 questions थे उनकी वीडियो बना के upload कर चुका हूँ तो ये दोस्तों उसी का second part है तो चलिए दोस्तों ज्यादा समय ना लेते हुए start करते हैं आज की वीडियो question number बन है दोस्तों भूटान की संसत का क्या नाम है तो दोस्तों भूटान की संसत का नाम है तिसोंग्डू ठीक है तो यहाँ पर option A जो है वो आपका एकदम सही आंसर होगा तो दोस्तो भूटान की संसत का नाम तिसोंग्डू है उनकी राजधानी थिम्फू में है और उनकी जो करेंसी यानि की मुद्रा है वो है डुल्टरम ठीक है तो ये तीनों चीजन दोस्तो आपको पता होना जरूरी है अगर आप किसी भी सरकारी जोब के लिए एक्जाम की त अप्सेंब्ली तो ऑप्सान अपर सही अंसर होगा पाकिस्तान की राजधानी दोस्तो इस्लामنबाद में है उनकी करेंसी हैं पाकिस्तानी रुपिया ठीक है चलिए अगले कोश्चों की तरफ चलते हैं कोश्चन अमबर ठी है हमारा छीन की संसत का नाम क्या है तो दोस्तो चीन की संसत का नाम है तो यहाँ पर option C आपका सही answer होगा चीन की राजधाने दोस्तो वीजिंग में है और इनकी currency है रेन मिन भी ठीक है राजधाने इनकी कहाँ पर है वीजिंग currency किया है इनकी रेन मिन भी ठीक है चलिए अगले question के तरफ चलते हैं question number 4 है दोस्तो France की संसत का नाम क्या है तो दोस्तो question number 4 का सही answer होगा option B national assembly France की संसत का क्या नाम है national assembly है और France की दोस्तो जो राजधानी है वो है Paris और इनकी जो मुद्रा है यानि की जो currency है वो है दोस्तो euro ठीक है चलिए अगले question की तरफ चलते है question number 5 है हमारा बांगला देश की संसत का नाम क्या है तो दोस्तो बांगला देश की संसत का नाम है जाती ये संसत ठीक है तो option C यहाँ पर correct answer होगा बांगला देश की दोस्तो राजधानी धाका में है और currency यह है इनकी टका ठीक है currency क्या है इनकी टगा है, राजधानी ढाका है और इनकी संसत का नाम है जातीय संसत, ठेक है? चेलिए अगले question की तरफ चलते हैं दोस्तो Question number 6 Question number 6 है अफगानिस्तान की संसत का नाम क्या है? तो दोस्तो अफगानिस्तान की संसत का नाम है Sura, तो यहाँ पर option A आपका सही answer होगा अफगानिस्तान की राजधानी दोस्तों काबूल में है और इनकी currency है अफगानी चलिए अगले question की तरफ चलते हैं दोस्तो question number 7 question number 7 है Switzerland की संसत का नाम क्या है तो दोस्तो Switzerland की संसत का नाम है वो है federal assembly तो यहाँ पर option D आपका सही answer होगा प्रायधानी है दोस्तो Switzerland की वर्न में और इनकी currency है Swiss franc वीडियो में आगे बरने से पहले दोस्तों आपको बता दें कि इस वीडियो का जो part 1 है वो मैं already upload कर चुका हूँ अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो वीडियो को जरूर देख ले question number 8 है तुर्की की संसत का नाम क्या है तो दोस्तो तुर्की की संसत का जो नाम है वो है grand national assembly तो option C यहाँ पर सही answer होगा तुर्की की राजधने दोस्तो अंकारा में है और इनकी currency क्या है Turkish lira तो किसी भी देश के दोस्तो आपको राजधनी currency और इनकी संसत का नाम पता होना बहुत जरूरी है अगर आप किसी भी exam की तयारी में लगे हुए है तो ठीक है चलिए अगले question के तरफ चलते है question number 9 Australia की संसत का क्या नाम है तो दोस्तो Australia की संसत का नाम है Parliament तो यहाँ पर option D आपका सही answer होगा Australia की राजधनी दोस्तो कैनबरा में है और इनकी currency जो है वो डॉलर है ठीक है अगर दोस्तो आप इस वीडियो की PDF फाइल को डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे टेलिग्राम चैनल जिसका लिंक इस वीडियो की description में है वहाँ से जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं या फिर आप टेलिग्राम पे सर्च भी कर सकते हैं सिवा online classes तो आप directly हमारे टेलिग्राम चैनल पर पहुंच जाएंगे जिसका आइकन दोस्तो इस तरह से लगा हुआ होगा ठीक है तो किसी भी PDF का आपसे मैं कोई भी चार्ज नहीं लेता हूँ बिल्कुल फ्री में आपको सभी उपलब जो वीडियो की PDF फाइल्स हैं वो उपलब करा देता हूँ question number 10 है दोस्तो सयुक्त राज अमेरिका यानि की USA की संसत का क्या नाम है तो दोस्तो सयुक्त राज अमेरिका की संसत का नाम है Congress तो option B यहाँ पर आपका एकदम सही answer होगा सयुक्त राज अमेरिका की दोस्तो जो राजधानी है वो है वासिंग्टन DC में और इनकी करेंसी है अमेरिकी डॉलर ठीक है चलिए आगे चलते हैं दोस्तो question number 11 question number 11 है हमारा कनाडा की संसत का क्या नाम है तो दोस्तो कनाडा की संसत का नाम है Parliament और यहाँ पर option B आपका जो है बुश सही answer होगा कनाडा की राजधानी है दोस्तो Ottawa में and currency है इनकी Canadian dollar ठीक है बहुत ही important वीडियो है दोस्तो एक के question को आप कई कई बार देखें और इस PDF से उनके लिए revise करते रहे हैं ठीक है question number 12 है दक्षिल अफरीका की संसत का क्या नाम है तो दोस्तो दक्षिल अफरीका की संसत का नाम है Parliament यहां पर option D आपका सही answer होगा दक्षिल अफरीका की दोस्तों जो है वो तीन राजधानिया है ठीक है पहली राजधानिया है दोस्तों इनकी Pretoria जो की कारेपाल का है Cape Town विधाई राजधानिया है और Blunt font जो है इनकी वो नियाएक राजधानिया है ठीक है तो इनकी तीन राजधानिया अगर आप किसी भी question का option मार्ड जैसे question है और इसमें तीरों में से कोई सा भी option आपको दिख रहा है तो आप तीरों में से कोई भी option को take कर सकते है currency है इनकी दोस्तो दक्षिल अफ्री की रेंड ठीक है चलिए अगले question की तरफ चलते है question number 13 question number 13 है हमारा स्री लंका की संसत का क्या नाम है तो दोस्तों स्री लंका की संसत का नाम है स्री लंका पारली में थुवा ठीक है स्री लंका पारली अमेथ हुआ ठीक है और राजधानी है दोस्तों इनकी कोलंबो और स्री जैवर्दना पुरा कोटे है ठीक है स्री लंका की दो राजधानिया है पहली राजधानी है कोलंबो में और दूसरी राजधानी में स्री जैवर्दना पुरा कोटे में ठीक है करेंसी है इनकी रुपया ठीक है चलिए अगले question की तरफ चलते हैं question number 14 question number 14 है दोस्तो अर्जेंटीना की संसत का क्या नाम है तो दोस्तो अर्जेंटीना की संसत का नाम है national congress तो option d यहां पर आपका सही answer होगा अर्जेंटीना की दोस्तो राजधानी viewness IRS में है और इनकी currency है peso अब चलते हैं आज की आखरी question की तरफ न्यूजेंटीना की संसत का क्या नाम है तो दोस्तो न्यूजेंटीना की संसत का नाम है पारे माता आट ओरिया तो option c यहां पर सही answer होगा न्यूजेंटीना की राजधानी दोस्तो वेलिंग्टन में है और currency है इनकी न्यूजेंट डॉलर तो दोस्तो आज की वीडियों बस इतनी 15 question थे इस वीडियो की PDF file with answer की आप यहां से हमारे टेलिग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं विल्कुल free of cost आपको कोई भी पैसर देने की जरूरत नहीं है तो उम्मीद करते हैं दोस्तो वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आए तो मुझे आपसे share जरूर करते हैं तो चलिए कल फिर्म लेंगे किसी और अने टॉपिक पर एक important वीडियो लेके तब तक के लिए नमस्कार जैहिन जैभारत